shami rohani jantri 2023 और माहनामा Talsmi Danya फरवरी 2023 फ्री पीडीएफ हासिल करने के लिए व्हाट्सएप पर मैसेज करें। Aaj ka din तमाम बुरूज के लिए कैसा गुजरेगा? हफ्ता 18 febuery 2023। बुर्ज हमल, आज आपकी सेहत के सेहतमंद होने की उम्मीद है। आपकी अच्छी सेहत की वजह से आप आज अपने दोस्तों के साथ खेलने का मंसूबा बना सकते हैं। एक नए मालियाती मुआहदे को हतमी शक्ल दी जाएगी और नई रकम आएगी। घर में त्यौहार का माहौल आपके तनाव को कम करेगा। यकीनी बनाएं कि आप भी इसमें शिरकत करें और खामोश तमाशाई की तरह ना रहें। मोहब्बत का नया ताल्लुक कायम करने के इम्कानात मजबूत होंगे, लेकिन ऐसी मालूमात को जाहिर न करें जो ज़ाती और खुफिया हो। अपने वक्त की कदर को समझें। ऐसे लोगों के दरमियान रहना बेकार है जिनको समझना मुश्किल है। ऐसा करने से मजीद परेशानियां जन्म लेंगी। आज आप अपने जीवन साथी के साथ बाहर जा सकते हैं और एक साथ बहुत अच्छा वक्त गुजार सकते हैं। आप अपनी फैमिली के साथ मुख्तलिफ मॉल्स या शॉपिंग कम्प्लेक्स का दौरा कर सकते हैं। ताहम ये आपके अखराजात में भी नुमाया इजाफा कर सकता है। बुर्ज सौर, चोट से बचने के लिए बैठते वक्त खास ख्याल रखें। मजीद अच्छी करेंसी न सिर्फ किसी की शख्सियत को निखारती है बल्कि सेहत और एतमाद को बेहतर बनाने में भी अहम किरदार अदा करती है। आपको इस बात पर नज़र रखने की ज़रूरत है कि आपका पैसा कहाँ खर्च हो रहा है, वरना आने वाले वक्त में आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। आज आपको कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, लेकिन हकीकत पसंद बने और उन लोगों से मौजिज़ात की उम्मीद न रखें जो मदद करते हैं। आपको अपने साथी को अपनी पोजीशन समझने की कोशिश करने में दुश्वारी होगी। आज शुरू किया गया तामीराती काम आपके इत्मीनान के साथ मुकम्मल हो जाएगा। अगर आप आज अपने शरीक हयात को रोमानवी तारीख पर ले गए हैं तो आपके ताल्लुकात में हालात बेहतर होंगे। आज आप किसी को बताए बगैर घर पर एक छोटी सी पार्टी या गेट टुगेदर कर सकते हैं। बुर्ज जौजा, आपकी मेहरबान तबीयत आज बहुत से खुशगवार लम्हात लाएगी। आज आपको अपनी वालिदा या वालिद की सेहत पर बहुत ज्यादा पैसा खर्च करना पड़ सकता है। ये अगरचे आपकी माली हालत को खराब करेगा, लेकिन ताल्लुकात को भी मजबूत करेगा। घर में मरम्मत का काम और समाजी इज्तिमाआत आपको मसरूफ रखने का इम्कान है। होशियार रहें क्योंकि कोई आपकी शबी को खराब करने की कोशिश कर सकता है। आज शुरू किया गया तामीराती काम आपके इत्मीनान के साथ मुकम्मल हो जाएगा। आपका शरीक हयात आपके किसी मंसूबे या मंसूबे में खलल डाल सकता है। सब्र मत खोना, आप अपनी कोताहियों से बखूबी वाकिफ हैं, लिहाजा आपको उन कमियों को दूर करने की जरूरत है।
बुर्ज सरतान अपने हौसले बुलंद करने के लिए अपने जहन में एक रोशन, खूबसूरत और शानदार तस्वीर डालें। आपके दफ्तर का कोई साथी आज आपकी कोई कीमती चीज चुरा सकता है, लिहाजा आपको मोहतात रहने की ज़रूरत है और अपनी अशिया को चेक में रखें। जब आप ग्रुप में होते हैं तो आप क्या कहते हैं इस पर ध्यान दें। आपके जज्बाती तबसरों पर आपको शदीद तनकीद का निशाना बनाया जा सकता है। खुशी के सफ़र पर जाने का इम्कान है जो आपकी तवानाई और जज्बे को फिर से जिंदा करेगा। जब आपको एहसास होता है कि आपके पास अपने ख़ानदान के अफराद या दोस्तों के लिए काफ़ी वक्त नहीं है तो आप परेशान हो जाते हैं। आज भी आपको ऐसा ही महसूस होगा। आपके आसपास के लोग कुछ ऐसा कर सकते हैं जो आपके जीवन साथी को दोबारा आपके लिए गिरा देगा। ये आपके लिए अच्छा दिन है। आज आपका प्यारा अच्छे मोड में होगा और आपके लतीफ़ों पर दिल से हंसेगा। बुर्ज असद अपनी जिस्मानी सेहत को बेहतर बनाने के लिए मुतवाज़िन ग़िज़ा लें। कोई बड़ा मंसूबा और आइडियाज़ आपकी तवज्जो मबजूल करेगा। कोई भी सरमायाकारी करने से पहले इस शख्स की साख और सदाकत की तस्दीक करें। दोस्तों के साथ आपका वक्त अच्छा गुजरेगा, लेकिन गाड़ी चलाते वक्त ज़्यादा ख्याल रखें। रोमांस के मवाक़े ज़ाहिर हैं, लेकिन मुख्तसर मुद्दत के होंगे। सफ़रतफर और समाजी ताल्लुकात आज आपके एजेंडे में शामिल होंगे। दिन वाकई रोमांटिक है। अच्छे खाने, खुशबुओं, खुशियों के साथ आप अपने बेहतर निस्फ के साथ एक हैरत अंगेज वक्त गुजारेंगे। ख़ानदान और दोस्तों के साथ खरीदारी और तफरी का दिन। बस अपने अखराजात पर नज़र रखें। बुर्ज सुम्बुला आपका फ़ियाज़ाना रवैया भेस में एक नेमत होगा, क्योंकि आपको शक, बेवफाई, अफसुर्दगी, ईमान की कमी, लालच, लगाव, अनापरस्ती और हसद जैसी बहुत सी बुराइयों से निजात मिलने का इम्कान है। आज आप बगैर किसी मदद या मदद के पैसे कमा सकेंगे। आपकी हमदर्दी और समझ बूझ का सिला मिलेगा, लेकिन होशियार रहें क्योंकि कोई भी जल्दबाजी का फैसला उन पर दबाव डाल सकता है। एक मुख्तलिफ किस्म के रोमांस का तजुर्बा करने का इम्कान है। शाम के अच्छे वक्त से लुत्फ अंदोज होने के लिए आपको दिन भर तनदही से काम करने की ज़रूरत है। ऐसा लगता है ये दिन आपके जीवन साथी के साथ आम दिनों से बेहतर है। ये एक ज़बरदस्त दिन होने वाला है क्योंकि आप बाहर जाकर अपने दोस्तों के साथ फिल्म देख सकते हैं। बुर्ज मीज़ान अपनी तवानाई दोबारा हासिल करने के लिए मुकम्मल आराम करें। ताखीर से अदायगियों की वसूली के साथ ही पैसे की पोजीशन बेहतर होती है। आपके बच्चे की अवार्ड तकरीब में दावत खुशी का बाइस होगी। आप अपने ख्वाब को सच होते हुए देखेंगे क्योंकि वो आपकी तवक्कुआत पर पूरा उतरता है। समाजी रुकावटों को उबूर करने से कासिर वक्त की पाबंदी करते हुए अपने ख़ानदान के अफराद को अहमियत देना ज़रूरी है। ये बात आप आज समझ जाएंगे लेकिन फिर भी कामयाब नहीं हो पाएंगे। आप अपने शरीक हयात के किसी अमल के बारे में अजीब महसूस कर सकते हैं, लेकिन बाद में आपको एहसास होगा कि ये अच्छे के लिए हुआ है। कुछ न करने का दिन सिर्फ वजूद से लुत्फ अंदोज होना और शुक्रगुजारी का एहसास अगर आप अपने आप को गैर ज़रूरी काम करने पर मजबूर नहीं करते हैं। बुर्ज अकरब, आपका बेपनाह एतमाद और आसान काम का शेड्यूल आपको आज आराम करने के लिए काफ़ी वक्त फराहम करता है। इस रकम के शादीशुदा बाशिंदों को आज अपने ससुराल वालों से माली फ़वाइद हासिल होने का इम्कान है। खुद मुख्तार रहें और जब ताज़ा सरमायाकारी करने की बात हो तो अपने फैसले खुद लें। पूरी कायनात की खुशी इन दोनों के दरमियान है जो मोहब्बत में है। जी हाँ, आप खुश किस्मत हैं। अपने वक्त को बरोए कार लाने के लिए आप पार्क जा सकते हैं, लेकिन आपके किसी नामालूम से झगड़े के इम्कानात हैं। ये आपका मूड भी खराब कर सकता है। शादीशुदा जिंदगी भी बहुत से फ़वाइद के साथ आती है और आप आज उन सब का तजर्बा करने जा रहे हैं। आज आपको एहसास हो सकता है कि अच्छे दोस्त आपका साथ कभी नहीं छोड़ते। बुर्ज कौस, इस उदासी को दूर फेंक दें जो आपको घेरे हुए है और आपकी तरक्की में खलल डाल रहा है। पैसे के मामलात में आज आपके लिए सैयारों की जगह साजगार नजर नहीं आती, लिहाजा अपने पैसे को महफूज रखें। आपका घरेलू मंजर कुछ गैर मुतवक्के होगा। वक्त, काम, पैसा, दोस्त, खानदान, रिश्तादार सब एक तरफ और आप अपने साथी के साथ आज दूसरी तरफ होंगे, सब एक दूसरे में। आप पूरा दिन आज़ाद रह सकते हैं और टीवी पर जितनी चाहें फिल्में और प्रोग्राम देख सकते हैं। एक लंबे अरसे के बाद आज आपको अपने शरीक हयात से वाकई आरामदेह और गर्मजोशी से गिले मिलेगा। दूसरे लोग आपके बारे में क्या सोचते या समझते हैं इसकी फिक्र न करें। बस सही फैसले करने को यकीनी बनाएं और आपके रास्ते में कुछ नहीं आएगा। बुर्ज जद्दी, आपका तेज अमल आपको हौसला देगा। कामयाबी हासिल करने के लिए वक्त के साथ अपने ख्यालात को बदलें। ये आपके नुक्ता नज़र को वसी करेगा, आपके उफुक को वसी करेगा, आपकी शख्सियत को बेहतर बनाएगा और आपके दिमाग को तकवीयत बख्शेगा। जिन लोगों ने कहीं सरमायाकारी की थी उन्हें आज माली नुकसान होने का इम्कान है। बीवी के साथ ताल्लुकात को हम आहंग करने के लिए बहुत अच्छा दिन है। एक खानदान में शामिल दोनों अफराद को अपनी मोहब्बत के लिए पूरी तरह पुरअज़्म होना चाहिए और अपने रिश्ते में ज्यादा एतमाद करना चाहिए। जिम्मेदारी लेने और तमीरी बातचीत के लिए तैयार हूँ। मोहब्बत में नशेब व फराज का सामना करने के लिए खुश मिजाज और हौसला रखें। ये इन दिनों में से एक है जब आप अपने मसरूफ शेड्यूल से अपने लिए वक्त निकालने की कोशिश करेंगे, लेकिन बुरी तरह नाकाम होंगे। आज कोई रिश्तेदार आपको सरप्राइज दे सकता है, लेकिन ये आपके मंसूबे में खलल डाल सकता है। किसी समाजी मकसद के लिए रजाकाराना तौर पर किसी की मदद करना आपकी तवानाई को एक हैरत अंगेज टानिक की तरह बढ़ा सकता है।
बुर्ज दलो आज आपकी सेहत के सेहतमंद होने की उम्मीद है। आपकी अच्छी सेहत की वजह से आप आज अपने दोस्तों के साथ खेलने का मंसूबा बना सकते हैं। अगर आप तवील अरसे से किसी मकरूज से अपनी रकम वापस करने के लिए कह रहे थे और वो इससे गुरेज कर रहा था, तो आज आपका खुशकिस्मत दिन है, क्योंकि वो आपकी रकम गैर मुतवक्के तौर पर वापस कर सकता है। ख़ानदानी कामों और अहम तकारीब के लिए एक अच्छा दिन। आपके ख्वाब और हकीकत आज मोहब्बत के जोश में मिल जाएंगे। आपका साथी सिर्फ आपके साथ कुछ वक्त गुजारना चाहता है, लेकिन आप उनकी ख्वाहिश को पूरा करने से कासिर हैं। इस तरह वो परेशान है। आज आप वाज़े तौर पर उनकी मायूसी का मुशाहिदा करेंगे। शादी के बाद गुनाह इबादत बन जाता है और आज आप बहुत ज़्यादा इबादत करते हैं। ख़ानदान के साथ एक अहम फैसला लिया जा सकता है और ऐसा करने का ये सही वक्त है। ये तवील मुद्दत में आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। बुर्ज हूत आपके शाइस्ता रवैये की तारीफ की जाएगी। बहुत से लोग आपकी ज़बानी तारीफ करेंगे। अहम लोग किसी भी चीज़ की माली इआनत करने के लिए तैयार होंगे जिसके लिए एक ख़ास तबका हो। घरेलू काम आपको ज़्यादातर वक्त मसरूफ़ रखता है। अपने रोमानवी ख्यालात को नश्र होने की इजाज़त न दें। आज लोग तारीफ़ें करेंगे जिसे आप हमेशा सुनना चाहते हैं। मिज़ाहिया गुफ्तगू के दौरान आप दोनों के दरमियान एक पुराना मसला पैदा हो सकता है जो आखिरकार दलील में बदल जाएगा। आप दोस्तों के साथ अच्छा वक्त गुजारने जा रहे हैं। आप ऐसी जगहों पर हैंग आउट कर सकते हैं जहां अजीम लोगों से मिलने के मौके काफ़ी हों। Aaj ka din का मुबारक सदका काले कौवे को रोटी डालना है और आज का मुबारक वजीफ़ा अहन्नानो आमन्नानो तीन सौ मरतबा अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ पढ़ना मुबारक है। shami rohani jantri 2023 और माहनामा Talsmi Danya फरवरी 2023 फ्री पी डी एफ हासिल करने के लिए व्हाट्सएप पर मैसेज करें।